हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे Gond ke Ladoo. गोंद से बड़े ही स्वादिष्ट Ladoo बनाए जाते हैं जो विशेषकर सर्दियों में ही खाए जाते हैं। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। आइए जानते हैं Gond ke Ladoo बनाने की सिंपल सी रेसिपी। Gond ke Ladoo बनाने के लिए हमें चाहिए, आइए देखें। गोंद एक तिहाई कप, ग्राम में सौ ग्राम, बूरा या पिसी चीनी एक कप, घी तीन चौथाई कप, काजू कटे हुए दो टेबलस्पून, खरबूजे के बीज दो टेबलस्पून, इलायची पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच, बादाम कटे हुए दो टेबलस्पून, गेहूं का आटा एक कप। Gond ke Ladoo बनाने के लिए सबसे पहले एक भारी तले वाली कढ़ाई में आधे से अधिक घी डालकर गर्म कीजिए। गरम घी में थोड़ा-थोड़ा गोंद डालकर लगातार चलाते हुए बिल्कुल धीमी आंच पर तलिए। गोंद घी में पॉपकॉर्न की तरह फूलता है। गोंद के अच्छी तरह फूलने और सिकने के बाद प्लेट में निकाल लीजिए। सारा गोंद इसी तरह तलकर निकाल लीजिए और कुछ देर के लिए ठंडा होने दें। जितने गोंद ठंडा हो रहा है जितने हम आटा भून लेते हैं। अब इसी घी में बचा हुआ घी भी ऐड कर लें और घी को दोबारा गर्म करें और गर्म घी में आटा डालकर हल्का ब्राउन होने तक धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भून लीजिए। आटे से अच्छी महक आने और हल्का ब्राउन होने पर आटा भुनकर तैयार है। हमारा आटा भुनकर तैयार हो गया है। इसमें अच्छी सी महक आ रही है। अब इसमें खरबूजे के बीज, काजू और बादाम, इलायची पाउडर डाल दें और अच्छे से मिलाकर गैस बंद कर दें। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने के बाद इस मिश्रण में मिला सकते हैं।
अब इस मिश्रण को कढ़ाई से किसी बड़े बर्तन में निकालें और थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ दें। अब गोंद को कूट लें या फिर कटोरी से दरदरा पीस लें। अब इस गोंद को आटे और ड्राई फ्रूट्स के मिश्रण में डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें। अब आटा और गोंद के इस मिश्रण में पिसी चीनी को मिला दें। अब एक बार फिर मिश्रण को अच्छी तरह से मिला लें। अब इस मिश्रण से थोड़ा सा मिश्रण उठाकर देखिए, ये बन रहा है, इसका मतलब ये लड्डू बनाने के लिए परफेक्ट है। मिश्रण से थोड़ा थोड़ा मिश्रण उठाइए और गोल लड्डू बना लीजिए। आप अपनी पसंद से छोटे या बड़े आकार के लड्डू बना सकते हैं। इसी तरह से सारे मिश्रण से लड्डू बनाकर थाली में लगा लीजिए। हमारे गोंद के स्वादिष्ट लड्डू तैयार हैं। अब दो घंटे गोंद के लड्डू हवा में ही रहने दीजिए। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर स्टोर करके भी रख सकते हैं। लड्डुओं को गार्निश करने के लिए आप इसके ऊपर अपने मनपसंद बादाम या काजू भी लगा सकते हैं। इन लड्डुओं को सर्दियों में खाने से इम्यूनिटी मजबूत बनी रहती है और व्यक्ति सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से दूर रहता है। ये देखिए, सर्दियों में शरीर की Energy Booster गोंद के लड्डू बनकर तैयार हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. ऐसी और भी इंस्टेंट और easy to cook homemade food recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।